बीकॉम फर्स्ट ईयर के प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल India's O.F.T. में, जहां पर आपको मैं सिखाता हूं financial accounting and business mathematics. ये वीडियो है syllabus को लेकर के। देखिए, मैथमेटिक्स हो चाहे अकाउंटेंसी हो, चैप्टर तो बहुत सारे होते हैं, गिनने में जाएंगे तो पंद्रह से अधिक और बीस से कम, या कह दे तो बीस चैप्टर लगभग। अब इतने सारे चैप्टर्स में से आना सिर्फ पाँच तो प्रैक्टिकल है एग्ज़ाम में। मैथमेटिक्स में भी पाँच ही क्वेश्चन आएंगे, अकाउंट में भी पाँच ही क्वेश्चन आएंगे। अब क्वेश्चन आने हैं पाँच, चैप्टर हैं बीस या अट्ठारह। अब ऐसे में क्या करें, कैसे जानें कि वो कौन सा पहला, ऐसे पांच चैप्टर कौन से हैं जिन जो इम्पोर्टेंट है और जिनसे क्वेश्चन आना निश्चित है। इसके साथ साथ बता दूं, एग्ज़ाम में THEORY भी आते हैं, ठीक है, पर उस THEORY का आना हर साल निश्चित नहीं होता कि THEORY आएगा। कई बार क्या होता है, जिस प्रैक्टिकल के अथवा में THEORY आना है वो भी नहीं दिया जाता। तो एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, बदलते रहता है, ठीक है, समय के अनुसार में, बोर्ड के अनुसार, उनकी इच्छा अनुसार वो लोग बदलते रहते हैं। तो अभी नॉर्मल कंडीशन लेकर के चलते हैं, ठीक है। लॉकडाउन के बाद ये आपको पहला ऑफलाइन पेपर होने जाएगा, तो दो हज़ार तेईस में आप एग्ज़ाम दिलाने वाले हैं, ठीक है। अभी दो हज़ार बाईस में आपका तैयारी चल रहा है, दो हज़ार तेईस में आपका फाइनल एग्ज़ाम होगा। कुछ बच्चे सेमेस्टर वाले होंगे जिनका पहला सेमेस्टर हो गया होगा, दूसरा होने वाला होगा, या शायद वो भी स्टार्ट हो गया होगा, ठीक है। तो मैंने हाल ही में बिजनेस मैथमेटिक्स के ऊपर वीडियो बनाया था कि जो जो उसमें टोटल अट्ठारह से बीस चैप्टर हैं, उसमें से मुख्य कौन से दस चैप्टर हैं और उससे भी इम्पोर्टेंट उसके कौन से पांच चैप्टर हैं जो आपको एग्ज़ाम में तैयारी करना है। तो उसी तरह से डिटेल से मैं इसको भी बताऊंगा। स्वागत है आपका हमारे चैनल इंडिया सॉफ्टी में, मैं हूं आपका एस डी एम सर। देखिए, चैप्टर्स को गिने तो one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty, तो आप देख सकते हैं लगभग बीस चैप्टर है, ठीक है। उन बीसों चैप्टर को हमने पांच यूनिट में बांटा है। कितने यूनिट में? पांच यूनिट में बांटा है। तो पहला यूनिट बैक ब्लैक कलर का है, तो पहले यूनिट में देखते हैं कितने चैप्टर हैं। पहले यूनिट में लगभग सात चैप्टर है, ठीक है। अब देखिए, पहले यूनिट से सिर्फ पंद्रह नंबर का एक क्वेश्चन आना है, ठीक है, क्वेश्चन आना है एक, अब चैप्टर यहाँ पर सात। अब बताओ कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट है। तो देखो, यहाँ पर कुछ चैप्टर प्रॉपर THEORY के हैं और कुछ चैप्टर, चैप्टर प्रैक्टिकल के हैं, ठीक है। तो देखिए लेखांकन क्या है, लेखांकन के आधारभूत सिद्धांत, दोहरा लेखा प्रणाली, ये सब क्या है, THEORY है। THEORY देखिए मैंने बताया था अगर पंद्रह नंबर का एक प्रैक्टिकल आएगा तो एक THEORY भी आता है। वो इसलिए आता है क्योंकि हर बच्चे कॉलेज में ट्यूशन नहीं करते। अभी आप ऑनलाइन, अ, यूट्यूब पर देख करके तैयारी कर सकते हैं, पर एक समय था जब ऐसी कोई भी सुविधाएँ उपलब्ध नहीं थी, ठीक है। तो दोनों बच्चे पास हो सके इसलिए प्रैक्टिकल भी दिया जाता है, THEORY भी दिया जाता है, ठीक है। तो THEORY के लिए जो आपके मुख्य चैप्टर हैं वो एक से लेकर के तीन चैप्टर हैं, ठीक है। तो पहला लेखांकन, दूसरा लेखांकन के आधारभूत सिद्धांत, तीसरा है दोहरा लेखा प्रणाली। तो अगर आप बिना प्रैक्टिकल बनाए तो सिर्फ THEORY से पास होना चाहते हैं तो इन इन तीन चैप्टर का आप THEORY अच्छे से पढ़ लेंगे, ठीक है। और पुस्तक में देखिए पीछे में एक सेट दिया होगा जहाँ पर आपको ये पता चलेगा कि इस चैप्टर से कौन-कौन से THEORY आ सकते हैं। तीन सेट दिया रहता है, तो आपके भी बुक में दिया होगा, उससे आप और अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रैक्टिकल के बाद आती है तो चाहे प्रारंभिक लेखा हो चौथा चैप्टर, चाहे जीएसटी हो पांचवा चैप्टर, ठीक है। दोनों ही प्रकार के जो आपके चैप्टर है रोज नामचा को भी लेकर के चल लेते हैं। यहाँ पर सिर्फ पंजी प्रविष्टि होनी है, तो पंजी प्रविष्टि चाहे नॉर्मल हो चाहे जीएसटी वाले हो, कितने प्रकार के पेन, अ, पंजी प्रविष्टि होते हैं इसका मैंने अभी एक वीडियो बना करके डाला था, लगभग एक हफ्ते हुए हैं, एक घंटे का एक वीडियो है जिसमें नॉर्मल पंजी प्रविष्टि, संयुक्त पंजी प्रविष्टि, मिश्रित पंजी प्रविष्टि, बट्टे पर पंजी प्रविष्टि, बैंक पर पंजी प्रविष्टि, जीएसटी पर पंजी प्रविष्टि, अदद पर, पूर्वदत्त पर, मतलब समस्त खर्चे और जितने भी अलग-अलग टॉपिक होते हैं सबको मैंने उस एक वीडियो में कवर किया है। उसको देखने के बाद आप हर तरह की पंजी प्रविष्टि कर सकते हैं। तो जहां आप THEORY याद करने वाले हैं, लगभग, आ, मैं कह दूं तो लगभग चार-चार पेज का आंसर आएगा, इतना बड़ा आप THEORY याद करने वाले हैं, तीन तीन चार चार पेज का। उससे अच्छा आप एक वीडियो देख लीजिए, आप पूरे प्रैक्टिकल का तैयारी कर लेंगे। पहले यूनिट से आपका एक ठो प्रैक्टिकल बन जाएगा, क्योंकि हर बच्चा जो ग्यारहवीं पढ़ के आया है वो कम से कम पहला चैप्टर बनाता ही है, क्योंकि उसमें सिर्फ पंजी प्रविष्टि आती है। पंजी प्रविष्टि बहुत ही सरल चीज़ है और कॉमर्स का आधार है, ठीक है। पंजी प्रविष्टि तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो <clears throat> ये तो हो गया पहले यूनिट की बात कि क्या इम्पोर्टेंट है, किसका पढ़ना है। अब सेकेंड यूनिट में आते हैं जिसमें है तलपट, पूंजीगत व आयगत, अंतिम खाते, अशुद्धि का सुधार। इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो आपका अंतिम खाते। तलपट के आने के चांस नहीं है, इसके तो बिल्कुल नहीं है, अशुद्धि के सुधार के भी नहीं है। देखो इनमें से ये दो चीज़ें कब आ सकती हैं, ये जब इस क्वेश्चन नंबर टू आपका यही होगा। क्वेश्चन नंबर वन में आपको जीएसटी वाला दिया जाएगा, क्वेश्चन नंबर टू में आपको अंतिम खाते दिए जाएँगे। तो अंतिम खाते के अथवा में अगर THEORY नहीं देता तो फिर या तो अशुद्धि के संशोधन का क्वेश्चन आएगा या फिर तलपट का क्वेश्चन आएगा। लेकिन ज़्यादातर मैंने आपको बता दिया है कि प्रैक्टिकल का अथवा में THEORY दिया जाता है, तो ये ज़्यादातर चांसेस है कि इसके अथवा में बाकी के जो तीन चैप्टर हैं उनके THEORY आ सकते हैं, ठीक है। तो कुछ कहा नहीं जा सकता, पर ज़्यादातर की बात करें तो इस वाले जो क्वेश्चन नंबर टू है ना, उसके प्रैक्टिकल के अथवा में प्रैक्टिकल ही दिया जाता था, THEORY बहुत कम है, ये बहुत कम है। इसका परसेंटेज नब्बे है और इसका परसेंटेज टेन परसेंट है। तो पिछले साल का जो बच्चों ने एग्ज़ाम दिलाया था उनसे पूछ करके आप तैयारी कर सकते हैं। बाकी मैं तो कहूँगा अंतिम खाते और अशुद्धि के संशोधन तलपट जो मैंने आपको सब कुछ समझा दिया है मेरे ही चैनल पे, आ, चैनल के अंदर विजिट करेंगे आपको मिलेगा B com first year financial accounting का, जहाँ पर आपको जो जो चैप्टर अभी मैं बता रहा हूँ सबको मैं सॉल्व करके वीडियो अपलोड कर दिया हूँ, देख करके आप अपनी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो IMPORTANT चैप्टर है आपका अंतिम खाते, ठीक। इनके प्रैक्टिकल हमने लाइन से question number one, question number two, question number three करके सॉल्व किया है। आपको बस यूट्यूब पे सर्च करना है फाइनल अकाउंट क्वेश्चन नंबर थर्टीन या फिर ट्वेल्व या फिर टेन या फिर नाइन या फिर फोर, आपको मेरी वीडियो सबसे टॉप में मिलेंगे। बाकी आपको कोई नहीं बताएगा यूट्यूब में एक एक क्वेश्चन मैं बाकी बता रहा हूँ ताकि आपको घर बैठे तैयारी हो जाए, ठीक है। मेरा पर्पज़ सिर्फ आपका हेल्प करना है। आगे यूनिट थ्री से आता है मूल्यह्रास, ठीक है। अब मूल्यह्रास का क्वेश्चन हमेशा आता है syllabus बदलने से पहले और अभी भी आ रहा है, तो मूल्यह्रास का प्रैक्टिकल आना अनिवार्य है। इसके अथवा में अगर कोई THEORY आता है तो वो होता है गैर व्यापारिक संस्था, तो इसके अथवा में THEORY आना निश्चित है। एक प्रैक्टिकल आएगा मूल्यह्रास से, एक THEORY आएगा गैर व्यापारिक संस्था से। तो गैर व्यापारिक संस्था की जितने भी, अ, पद, अ, THEORY है उसको अच्छे से पढ़ लेंगे। एग्ज़ाम के समय एक और वीडियो बनाऊंगा और बताऊंगा कि कौन से THEORY IMPORTANT है, कौन से प्रैक्टिकल IMPORTANT है। आपके लिए मैं एम पी क्वेश्चन बनाते रहता हूँ ताकि आप एग्ज़ाम से पहले उनको सॉल्व करके अच्छे से तैयारी करके जाएं, ताकि आपके एग्ज़ाम में आने वाले हर क्वेश्चन आपसे बने, ठीक है। आप यहाँ पर पासिंग मार्क नहीं, पूरा पचहत्तर में पचहत्तर लाएँ। अगला, अगला जो यूनिट है यूनिट फोर, उसमें किराया क्रय पद्धति और किस्त भुगतान पद्धति, इन दोनों के अथवा में और कोई नहीं आता, यही दोनों आते हैं। अब इनके आप THEORY भी पढ़ेंगे और इनके आपको प्रैक्टिकल भी पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रैक्टिकल THEORY दोनों आते हैं, तो आपके ऊपर है, अगर आप प्रैक्टिकल समझ करके आगे बढ़ना चाहते हैं तो आप एग्जाम्पल के कुछ प्रैक्टिकल समझ सकते हैं, नहीं तो मैं सजेशन दूंगा आप THEORY पढ़ लो तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले में, जो कि है आपका यूनिट फाइव।
यूनिट फाइव साझेदारी का है। जस्ट आपने कक्षा बारहवीं पढ़ के आया होगा तो आपको वसूली खाता, साझेदारी फर्म का समापन या विघटन आपको पता होगा, ठीक है। थोड़ा सा बस आपको फोकस करना है। इस चैप्टर के बुक को ओपन करिए और इस चैप्टर को ओपन लिए, इसमें जितने भी उदाहरण हैं उसको आप समझ करके बना करके देखिए। बाकी जो समझ नहीं आएगा उसका वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। टाइम पर पाना चाहते हैं कि कब वीडियो आ रहा आप तुरंत देख लें, तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करके रखें। बहुत सारे बच्चों ने सब्सक्राइब तो किया है, पर बेल आइकॉन के जो तीन कॉलम होते हैं, तीन बार बेल आता है, एक का मतलब होता है पूर्णतः म्यूट, एक का मतलब होता है कुछ नहीं, और एक का मतलब ऐसे हाईलाइट लगा रहता है। इसका मतलब यह है आपको तीसरे को ही टच करना है, क्योंकि इसके बाद ही नए नए वीडियो जो डालेंगे उसके नोटिफिकेशन मिलेंगे। लाइव जो वीडियो आने वाला होगा उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलेगा, पंद्रह मिनट पहले, आधा घंटा पहले। पर मैं ये देख रहा हूँ एक महीने से ज़्यादा हो गया, लाइव वीडियो डलता है पर उस समय देखने वाले की संख्या ज़ीरो है, तो अच्छा नहीं लग रहा है। सब्सक्राइबर मेरे पास बहुत सारे हो गए, हज़ार प्लस है, पर एक्टिव कोई नहीं है। मैंने एक पोस्ट डाला था कि मैं लाइव क्लास आपके लिए तैयार करूँगा, स्टार्ट करूँगा, जिसका मुझे टाइमिंग नहीं पता आप किस टाइम पे ऑनलाइन रहते हैं, तो आप मुझे टाइम बताइए। अभी तक बच्चों ने मेरे वो भी मैसेज नहीं किया है, तो मुझे लगता है जो पंद्रह नवंबर से बैच स्टार्ट होने वाला था वो नहीं हो पाएगा, और इसका ज़िम्मेदार आप ही हैं। आपने किसी ने भी कमेंट नहीं किया मुझे, तो जब तक आप कमेंट नहीं करेंगे पंद्रह तारीख का बैच शुरू नहीं होगा। अब मैं इसको बढ़ा दूंगा, अब दिसंबर या जनवरी में शुरू करूँगा, ठीक। चलो बढ़िया। तो क्या था syllabus आपको समझ में आ गया, कौन कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट है, एक बार फिर से बता दूं। यहाँ पर आप प्रारंभिक लेखा जीएसटी के प्रश्न बना सकते हैं। खाता बही के चांसेस नहीं होते क्योंकि इसमें बहुत सारे कार्य होते हैं, लेकिन यहाँ पर ये दो प्रकार की जीएसटी आप पढ़ लेते हैं तो ये दोनों चैप्टर इंपॉर्टेंट है। THEORY भी पढ़ लेना है, ठीक है। क्या पता प्रैक्टिकल आपसे ना ही बने तो THEORY के दम पे आप एक क्वेश्चन तो बना सकते हैं ना, क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, इसलिए बेटर तैयारी करके जाइए। यहाँ पर मूल्य ह्रास इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर अंतिम खाते इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर दोनों ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैंने बोला था इनका THEORY बस पढ़ना है, प्रैक्टिकल नहीं। इनका प्रैक्टिकल भी देख सकते हैं, THEORY भी देख सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिकल आपसे बनना चाहिए क्योंकि ये बारहवीं का ही syllabus है जो कि आपको ग्यारहवीं में मिला है, ठीक है। तो सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर मैंने फिर से बता दिया। इसी तरह से अगर आप व्यावसायिक वातावरण और अन्य जो आपके syllabus हैं, व्यावसायिक संचार इत्यादि के अगर आप वीडियो पाना चाहते हैं तो अभी मुझे कमेंट करें, ताकि वो वीडियो, ताकि आपके लिए वो वीडियो भी मैं तैयार कर सकूं और आपको पता चल जाए कौन कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट है, उनके कौन कौन से क्वेश्चन पढ़ना है, ठीक है। तो अभी के लिए बाय। वीडियो को खूब शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। Bye bye.